हेलो फ्रेंड्स, तो welcome to Panacea for Librarians classes. I hope you all are well. तो आज का जो हमारा टॉपिक है C D S versus I S I S software. तो देखिए, सी डी एस का फुल फॉर्म होता है कंप्यूटराइज्ड डॉक्यूमेंटेशन सर्विस और आई एस आई एस का फुल फॉर्म होता है integrated set of information system. इसको जो है यूनेस्को के द्वारा डेवलप किया गया था कब, तो 1985 में। ऑफिशियली इसको कहा जाता है C D S I S I S mini micro version. India में जो है ये निषाद के द्वारा लाया गया है। निषाद का, निषाद के द्वारा और कौन-कौन से सॉफ्टवेयर चलते हैं, जैसे एडीनेट, माइलिबनेट, मैलिबनेट, डेलनेट, कैलिबनेट एंड बोनेट। I S I S के द्वारा जो है आई एस आई एस का यूज़ किया जाता है कैटलॉगिंग एंड डॉक्यूमेंटेशन के लिए। कौन सी सबसे फर्स्ट यूज़ किया गया था I L O library में। I L O को फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। इस सॉफ्टवेयर में बिब्लियोग्राफिकल एक्सचेंज के लिए I S O two seven zero nine का यूज़ करते हैं। अब देखिए, C D S I S I S जो है नॉन न्यूमेरिकल डाटाबेस को मैनेज करता है। इसके कुछ वर्जन्स है, जैसे डॉस, डॉस में पास्कल लैंग्वेज का यूज़ होता है। विंडोज़ को हम लोग विनिशिस कहते हैं, जो कि 1995 में आया। Java, W W W, I S I S, Genesis, वेबलिस। इसके कुछ फीचर्स है, जैसे कि फ्री ऑफ चार्ज अवेलेबल है। ये इस तरीके से डिज़ाइन होता है कि जो अलग-अलग टाइप के जो फील्ड्स हैं उसके वेरिएबल लेंथ्स को मैनेज कर सकता है। एक डाटाबेस को दूसरे डाटाबेस से लिंक करता है, उनके रिकॉर्ड्स को डाटा सिक्योरिटी प्रदान करता है। मल्टीलिंगुअल में है, बहुत सारे लैंग्वेजेस में अवेलेबल है। एडवांस प्रोग्रामिंग सर्विस इसके द्वारा अवेलेबल है। अब देखिए, ये जो है किस टाइप, अगर आपसे पूछा जाए कि ये किस टाइप का सॉफ्टवेयर, तो ये एक बिब्लियोग्राफिकल सॉफ्टवेयर है। फिर इसमें जो डॉस वर्जन्स में पास्कल लैंग्वेज का यूज़ हुआ था, लेकिन विंडो वर्जन जो है उसमें C and C plus plus language का यूज़ हुआ था। C D S and I S I S में कुछ ओपनिंग मेनू है, जैसे कि इसके आठ मेनूज होते हैं। सी से जो होता है चेंज डाटाबेस, एल से चेंज डाटाबेस लैंग्वेज, ई से डाटा एंट्री सर्विस, एस से इंफॉर्मेशन रिट्राइवल सर्विस, पी से sorting and printing service, I से इन्वर्टेड फाइल सर्विस, डी से डाटाबेस डेफिनेशन सर्विस, फिर एम से मास्टर फाइल सर्विस, यू से सिस्टम यूटिलिटी सर्विस, ए से एडवांस प्रोग्रामिंग सर्विस और एक्स से एग्जिट। तो हम लोग को बस इतना से याद रखना है कि सी डी एस आई एस में आठ मेनूज होते हैं जो कि अलग-अलग टाइप के सर्विस प्रोवाइड करते हैं। फिर देखिए, जो original C D S I S I S software है, इसको सबसे पहले आई बी एम मेन फ्रेम में यूज़ किया गया था और इसको डिज़ाइन किया गया था मिड नाइनटीन सेवेंटी में। किसके अंडर, तो मिस्टर गैम पैलियो डेल बिगियो। इस सॉफ्टवेयर को बनाने में चार स्टेप्स का यूज़ होता है। फिर ये जो है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पे, is a database management system, ये किस टाइप का है, तो ये डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम को देखता है। फिर इस सॉफ्टवेयर में डेलीमीटर्स का मतलब होता है, आपसे पूछा जाए कि what is the meaning of delimiters in C D S I S I S, तो आपको याद रखना है डेलीमीटर का मतलब होता है सब फील्ड इंडिकेटर। अब विनिसिस के कुछ फीचर्स होते हैं, जैसे कि ये एक बार में बहुत सारे डाटाबेसेस को ओपन कर सकता है। इसमें रिकॉर्ड जो साइज है उसको इंक्रीज़ करके ऑलमोस्ट फोर टाइम ज़्यादा बढ़ा भी सकता है। इसमें ग्लोबल रिकॉर्ड प्रोसेसिंग ऑपरेशंस भी अवेलेबल है, जैसे फील्ड को ऐड करना, डिलीट करना, रिप्लेस करना टेक्स्ट को। फिर ये क्या करता है, जो भी बहुत सारे जो भी बहुत सारे फील्ड्स हैं वो जो रिपीट हो रहे हैं उनको सेपरेट करता है। अलग अलग जो विंडोज़ में डाटा खुले हैं उनको क्या करता है, ईजिली इंटर कर सकता है। अब हम देखेंगे एम एफ एन क्या होता है सी डी एस में। एम एफ एन का मतलब होता है मास्टर फाइल नंबर, एक यूनिक नंबर होता है जो कि इसके द्वारा असाइन किया जाता है, जो कि स्टार्टिंग कहाँ से होता है, वन वन से। आपसे इसका फुल फॉर्म पूछा जाएगा तो ये क्या होता है, मास्टर फाइल नंबर। अब देखते हैं कि मास्टर फाइल क्या होता है। तो मास्टर फाइल वो होता है जो कि बहुत सारे डाटाबेस को, file which contains the records of database, ऐसा फाइल जो कि डाटाबेस के रिकॉर्ड्स को क्या करता है, कंटेन करके रखता है। अब देखिए, the dictionary of searchable terms also called inverted file. जो भी हम लोग इसमें सर्च करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोला, क्या बोलते हैं, inverted file. Those directories instruct CDS/ISIS on how to extract the search terms from a record. The directives are called, the directives are collected in field selection table. जो भी हम लोग सर्च वगैरह सब करते हैं, किस तरीके से हम लोग को करना है, वो सब किस में जाके कलेक्ट होता है, तो फील्ड सिलेक्शन टेबल में। तो आपसे पूछा जाएगा डायरेक्ट कि एफ एस टी क्या होता है, तो आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए, फील्ड सिलेक्शन टेबल। एफ डी टी क्या होता है, तो field definition table. Those tables which define the fields and the characteristics of its contents of records of given database. ऐसी फील्ड जो कि इनके कंटेंट और रिकॉर्ड्स को डिफाइन करते वो जो किस में आती है, एफ डी टी। तो आपको फुल फॉर्म याद रखना है। एफ एस टी क्या होता है, तो फील्ड सिलेक्शन टेबल। एफ डी टी क्या होता है, फील्ड डेफिनेशन टेबल। एम एफ एन क्या होता है, तो मास्टर फाइल नंबर। ये तीन फुल फॉर्म्स तो आपको पूरे याद होने चाहिए। फुल फॉर्म से ही क्वेश्चन आता है, इनके बारे में आपसे नहीं पूछा जाएगा। फिर देखिए CDS/ISIS के कुछ वर्जन, जैसे डॉस वर्जन जो आया था 1.0 में, इसमें क्या होता था कि पांच प्रोग्राम्स आए थे, उसको क्या किया जाता था, अलग अलग ऑपरेट किया जाता था। वर्जन 2.0 जो कि 1988 में आया था, इन्होंने क्या किया, इन पांचों प्रोग्राम को इंटीग्रेट करके एक सिंगल प्रोग्राम बना दिया। वर्जन 2.3 जो था वो पब्लिक यूज़ के लिए किया जाता है, इसमें स्पीड ऑफ इंडेक्सिंग था, इस इंडेक्सिंग के स्पीड को इंक्रीज़ किया गया और इंडेक्स बनाने में जो अमाउंट ऑफ स्पेस यूज़ किए जाते किए जाते थे उसको भी इम्प्रूव किया गया। फिर एक और आया है सिस्पार डॉट पार, आपसे इसका ही फुल फॉर्म याद पूछा जाएगा तो आपको याद रखना है सिस्टम पैरामीटर फाइल। ये क्या करते हैं, allow set of files used by the program to be placed in different folders. तो जो भी सेट ऑफ फाइल्स हैं उसको अलाउ परमिशन देता है कि डिफरेंट डिफरेंट फोल्डर्स में जाके प्लेस हो सकता है। तो आपको यहाँ पे तीन चार जो फुल फॉर्म है वो याद रखना है, जैसे M F N, F D T, F S T, sys syspar dot par जो कि system file system parameter file है। फिर आप लोग को इसके कुछ जो फीचर्स हैं जैसे विनिशिस का है, ग्लोबल रिकॉर्ड प्रोसेसिंग ऑपरेशंस।
इसमें कितने मेनूज़ होते हैं? तो टोटल आठ मेनूज़ होते हैं, वो भी आपको ध्यान रखना है। किनके द्वारा? तो मिस्टर गैम पैलियो डेल बिगियो। कब? तो मिड नाइनटीन सेवेंटी में। सबसे पहले कौन से कंप्यूटर में? तो आई बी एम मेन फ्रेम में। टोटल चार स्टेप्स का यूज़ होता है इसके सॉफ्टवेयर को बनाने में। ये किस टाइप का सॉफ्टवेयर है? तो बिब्लियोग्राफिकल सॉफ्टवेयर है। विनिसिस में किस टाइप का लैंग्वेज? तो C and C plus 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 language का यूज़ होता है और डॉस में पास्कल लैंग्वेज का यूज़ होता है। सी डी एस और I S I S का भी फुल फॉर्म पता होना चाहिए। अगर आपसे पूछा जाए कि किसके द्वारा डेवलप किया गया तो यूनेस्को। अब पूछा जाए किसके द्वारा डेवलप्ड इन इंडिया तो निसाटी, हाँ, टिक लगाना है आपको। आ, तो ये था हमारा पूरा C D S versus I S I S topic के बारे में। आई होप आप लोग को समझ में आएगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक हंसते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा। Thank you.